बहन को रेप करने से बचाया तो आरोपियों ने कर दी हत्या। मकराना नांदोली बास में युवती के साथ दुष्कर्म का प्रयास किया, बचाने आए भाई के साथ की गई गंभीर मारपीट। जयपुर में इलाज के दौरान भाई की हुई मौत। आरोपी सुरेश, मनोज, शिवराम पर लगाए गए आरोप। कुचामन से प्राथमिक उपचार के बाद किया गया था रेफर। फिलहाल मकराना पुलिस जुटी है मामले की जांच में। आरोपियों को लिया हिरासत। डीडवाना जिले में मकराना में अपनी बहन को सामूहिक रेप से बचाने वाले युवक की हत्या का मामला सामने आया है। घटना मकराना की है। मामले में मकराना के नांदोली बास में एक युवती के साथ कुछ युवकों ने दुष्कर्म का प्रयास किया। इस दौरान पीड़िता के साथ रेप होने से उसके भाई ने बचा लिया, लेकिन आरोपियों ने गंभीर रूप से मारपीट की, जिसकी आज जयपुर में इलाज के दौरान मौत हो गई। मामले को लेकर मृतक की बहन ने आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कराया, जिसमें बताया कि शुक्रवार की दोपहर को वह घर से जा रही थी। इस दौरान रास्ते में घात लगाए बैठे सुरेश, मनोज, शिवराम ने अचानक उसे घेर लिया और उसके साथ दुष्कर्म करने का प्रयास किया। चिल्लाने पर पड़ोसी युवक उसके भाई को बुलाकर लाया। भाई के आते ही आरोपी छोटूराम, मोतीराम, संजय, विनोद, श्योराम व राजेंद्र ने लाठियां व सरिये लेकर आए और आते ही सभी ने उसके भाई पर जानलेवा हमला कर दिया। आरोपियों ने पीड़िता के साथ भी मारपीट की। शिवराम व मोतीराम ने लाठियों से उसके भाई के हाथ पैर तोड़कर लहूलुहान कर दिया। आरोपी राजेंद्र ने बीच बचाव कर रहे पड़ोसी के साथ लाठी से मारपीट की, जिसके बाद आरोपी उसके भाई को मरा हुआ समझकर भाग गए। पीड़िता ने रिपोर्ट में कहा कि सुरेश, मनोज व शिवराम ने उसके कपड़े फाड़कर दुष्कर्म का प्रयास किया, जिसके बाद उसने अपने जीजा को फोन करके बुलाया, जिन्होंने पुलिस को फोन पर सूचना दी। आरोपियों ने पुलिस के आने तक उसके भाई को उठाने तक नहीं दिया, जिसके बाद पुलिस घायल भाई को बुडसू हॉस्पिटल ले गई, जहां से उसे कुचामन और कुचामन से जयपुर राफा कर दिया। जयपुर में शनिवार को इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई, जिसके बाद मामले में हत्या की धारा जोड़ी गई है। बीजी वहीं मकराना थाना अधिकारी राजेंद्र सिंह कमांडो ने बताया कि मामला दर्ज कर लिया गया है। मामले की गंभीरता को देखते हुए नामजद आरोपियों को हिरासत में भी ले लिया गया है। शव का पोस्टमार्टम जयपुर में किया गया है। इसके बाद शव परिजनों के सुपुर्द कर दिया जाएगा। हालांकि मकराना पुलिस थाना के बाहर मृतक के कुछ परिजन भी एकत्रित हुए हैं, जिन्होंने बताया कि शव को मकराना थाने पर लाकर प्रदर्शन किया जाएगा।